हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुजरात की फेमस डिश dhokla, जो कि गुजरात में हर गली और घर में बनने वाली डिश है और ये डाइजेस्टिव भी काफ़ी होती है, साथ ही इसको बनाना भी बहुत आसान होता है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं गुजरात का फेमस dhokla बनाना। dhokla बनाने के लिए हमें लेना है एक बड़ा बर्तन और उसमें हम लेंगे दो कप बेसन। बेसन को हमें अच्छे से छान लेना है ताकि इसमें गुठली वगैरह ना रहे, क्योंकि जब हम इसका पेस्ट बनाएंगे तो उसमें लम्प्स नहीं आएंगे। अब हम लेंगे पिसी हुई चीनी। पिसी हुई चीनी हमें यहाँ पर पाँच चम्मच डालनी है, नॉर्मल चम्मच लेनी है जिससे हम घर में चावल खाते हैं, वो मैंने पाँच चम्मच चीनी यहाँ पर डाली है पिसी हुई। साथ ही स्वादानुसार हम यहाँ पर नमक डालेंगे। वैसे थ्री फोर्थ स्पून यहाँ पर नमक हम इसमें डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसी के साथ एक चौथाई चम्मच मैंने डाली है हल्दी। हल्दी हम यहाँ पर ज़्यादा नहीं डालेंगे। और उसी के साथ मैंने डाला है बहुत बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर आप कोशिश कीजिए कि धनिया बहुत बारीक कटा हुआ होना चाहिए। और अब हम डालेंगे यहाँ पर एक कप दही। ठीक है, अगर हमने दो कप बेसन लिया है तो एक कप हम उसमें दही डालेंगे। दही हमारे नॉर्मल टेम्परेचर की रहेगी, फ्रिज में रखी हुई नहीं रहनी चाहिए। साथ ही दो चम्मच मैंने डाला है यहाँ पर नींबू का रस। ठीक है, और उसी के साथ मैंने यहाँ पर डाला है दो चम्मच हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। उसी के साथ मैं डालूँगी दो चम्मच ऑयल। अगर हम एक कप का बनाएंगे तो एक चम्मच ऑयल डालेंगे और दो चम दो कप का बनाएंगे तो दो चम्मच ऑयल डालेंगे। और अब यहाँ पर लूँगी मैं एक कप पानी। पानी आपका नॉर्मल टेम्परेचर का या गुनगुना होना चाहिए। ठीक है, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्प्स वगैरह बिल्कुल भी ना रहें। तो अब होता है इसका मेन प्रोसेस शुरू फेंटने का। अब यहाँ पर हमें इसको अच्छे से फेंटना है पाँच से सात मिनट लगभग। पाँच मिनट तो फेंटना ही फेंटना है। और उसका डायरेक्शन भी या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज एक ही तरफ को होना चाहिए। आपको दोनों तरफ को इसको नहीं फेंटना है, नहीं तो जो भी इसमें हवा भरेगी वो हवा निकल जाएगी और ये फर्मेंट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको विशेष ध्यान रखना है इसको फेंटते हुए। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे इसमें बबल्स बनने लगे हैं छोटे छोटे। और उसके बाद हम इसको ढककर रख देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। तो जब तक हमने उसको रखा है बैटर को, तब तक हम अपना बर्तन तैयार कर लेते हैं ढोकले का। तो ये बर्तन मैंने ले लिया है और इसमें मैंने डाला है पानी दो से ढाई ग्लास, क्योंकि आधे घंटे तक लगभग हमें पकाना है तो पानी ख़त्म नहीं होना चाहिए। और जाली लगा दी है और जो हमारी स्टैंड है इसमें मैंने चिकनाई लगा दी है अच्छे से। और इसको मैं रख दूँगी गैस स्लो करके, तब तक हमारा जो ये बर्तन है वो अंदर से गर्म हो जाएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं अपने बैटर को। तो बैटर को रखे हुए लगभग आधा घंटा हो चुका है।
और इसमें मैं देख रही हूँ कि बहुत हल्के हल्के से बबल्स इसमें आ चुके हैं। ये देखिए, आप भी देख सकते हैं बहुत छोटे छोटे से बबल्स इसमें दिखाई दे रहे हैं। It means हमारा जो ढोकले का प्रोसेस है वो अंदर इसमें शुरू हो चुका है। अब हम इसके लास्ट प्रोसेस पे काम करेंगे। हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। यहाँ पर बेकिंग सोडा हमें यूज़ नहीं करना है, बेकिंग पाउडर यूज़ करेंगे, जो कि मैंने लगभग आधा चम्मच लिया है। और साथ ही दो इनो के सैशे मैं इसमें डालूँगी। अगर आपके पास इनो के सैशे नहीं है, बोतल वाला इनो है, तो दो चम्मच इनो इसमें डल जाएगा। एक कप में एक चम्मच इनो डालते हैं, ठीक है। तो हमारा बैटर दो कप का है तो दो चम्मच डालेंगे और इसके ऊपर डालेंगे हम दो चम्मच पानी, जिससे ये एक्टिव हो जाए, सोडा भी और इनो भी। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक से डेढ़ मिनट तक हमें इसको अच्छे से चलाना है, क्योंकि अगर ये हमारा कहीं मिक्स नहीं होता और इसमें रह जाता है मिक्स हुए बिना, तो वहाँ पर फिर रेड कलर के धब्बे आएंगे और वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए कोशिश कीजिए कि आपका जो ये इनो और सोडा है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो धीरे धीरे आप देखेंगे, लगभग एक मिनट ही होगी आपको फेंटते हुए, तो आप देखेंगे कि ये फूल कर दुगना होने लगा है। और आप देख सकते हैं बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम इस बैटर को जो स्टैंड है इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे और आधा इंच लगभग हमें इसे नीचे रखना है, क्योंकि dhokla हमारा फूल कर भी आएगा। इसी बीच जो हमने अपना बर्तन रखा था तो वो उसमें भी पानी उबलने लगा है, अच्छे से भाप बनने लगी है। आप देख सकते हैं भाप निकल रही है। तो ये हम इसमें स्टैंड सेट कर देते हैं, ये देखिए, और दूसरा भी सेट कर देंगे और इसको हम ढककर रख देंगे लगभग 20 से 25 मिनट के लिए फुल फ्लेम पर। अब जब तक हमारा dhokla पकता है तब तक हम इसका शरबत तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में लेंगे तेल और इसमें हम डालेंगे हींग और साथ में हम डालेंगे राई, उसी के साथ हम डालेंगे लंबी कटी हुई हरी मिर्च और उसके साथ हम डाल देंगे एक कप पानी। यहाँ पर मैंने एक कप पानी लिया है और इसको हमें उबालना है लगभग पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच शुगर पाउडर और एक पिंच हींग और आधे नींबू का रस, क्योंकि ये हम खट्टा मीठा हर तरह के फ्लेवर का ये होता है, तीखा, बहुत टेस्टी लगता है ये पानी। और पाँच मिनट हो चुकी है, तो पाँच मिनट होने के बाद मैं गैस कर दूँगी बंद। और जब तक हमारा dhokla बनेगा ये भी थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा, क्योंकि गर्म अगर dhokla है और गर्म ही पानी है और हम दोनों को डाल देंगे तो उससे जो हमारा dhokla है वो पिचक जाएगा। तो ये देखिए पच्चीस मिनट लगभग हो चुकी है, dhokla हमारा फूल चुका है। अब हम देखते हैं इसके अंदर टूथपिक डाल के, ये नहीं चिपकी है, ये देखिए ऐसे ही निकल आई है। तो dhokla हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम यहीं पर गैस बंद कर देंगे और इसको हम खोलेंगे फिर 10 मिनट बाद। 10 मिनट तक हमें इसको ऐसे ही रखे रहने देना है। 10 मिनट बाद जब हम देखते हैं तो ये देखिए dhokla हमारा बहुत अच्छे से बन चुका है और थोड़ा-थोड़ा सा बर्तन से भी इसकी लेयर जो है वो हटने लगी है। अब मैं आधा dhokla ड्राई रखूँगी और आधे ढोकले के ऊपर शरबत डालूँगी, जो कि मैंने प्रिपेयर कर लिया है।
तो फ्रेंड्स, है ना अच्छी रेसिपी, झटपट बनने वाली भी है और साथ ही डाइजेस्टिव भी काफ़ी है। तो आप भी बनाइए इस रेसिपी को और अपना एक्सपीरियंस जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपने बनाया तो कैसा बना। और अब हम तड़के वाला जो हमारा dhokla है उसका तड़का रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए हम लेंगे लगभग दो चम्मच तेल और उसमें हम डालेंगे सरसों के दाने या राई, हींग और लंबी कटी हुई हरी मिर्च। आप चाहे तो यहाँ पर करी पत्ता भी डाल सकते हैं। और बस जैसे ही ये चटकने लगता है तो हम इसको ढोकले के ऊपर डाल देंगे। तो दोनों तरह का dhokla हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए ड्राई वाला हमारा ये है और दूसरे के ऊपर हम डालेंगे शरबत। तो आप देख सकते हैं कि हमारा dhokla कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है और स्पंजी dhokla बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के ऐसे ही नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना कि आपका dhokla कैसा बना। तो ये देख सकते हैं ना आप, ये हमारा शरबत वाला dhokla है। कितना अच्छा dhokla हमारा बनकर तैयार हुआ है। सॉफ्ट है, स्पंजी है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो आप भी ये रेसिपी बनाइए, एंजॉय कीजिए, बच्चों को खिलाइए, टिफ़िन में दीजिए, breakfast में आप दे सकते हैं। साथ ही जब भी हल्का फुल्का खाने का मन करे तब बना सकते हैं। तो देखने के लिए धन्यवाद।